नमस्कार दोस्तों, VN EDITOR के इस नए Tutorial में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी वीडियो में आप Speed को कैसे यूज कर पाएंगे। मतलब ये है कि अगर हम अपनी किसी भी वीडियो में Speed या फास्ट मोशन को यूज करके कोई वीडियो बनाना चाहें तो वो VN EDITOR में स्लो और फास्ट मोशन का एक फंक्शन है जिसको हम Speed के नाम से जानते हैं। इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे ये वॉल्यूम के बगल में एक ऑप्शन दिया गया है, इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। दोनों ऑप्शन में curve और regular, बस इसी को आपको समझना है कि curve को कैसे यूज करना है। ये curve का रहेगा और regular का कैसे रहेगा, क्या इफेक्ट आएगा आपको यूज करने के बाद। तो सबसे पहले मैं आपको regular बता दे रहा हूँ। Regular का यूज़ आपको वहाँ पे करना है जैसे किसी पार्टिकुलर एरिया है, जैसे पहले इसको आप थोड़ा सा स्प्लिट कर लीजिए यहाँ पे लाके। इस मोमेंट में जब आप इसको स्प्लिट करेंगे, जब इस पार्ट पे आप Speed पे जाइए, regular में जाइए, सपोज that आपने इतने मोमेंट में आपने इस पार्ट में, अ, जो आपका ये ऑप्शन है regular वाला, इसको आप यूज करेंगे, ठीक है। तो जब इसको आप प्ले करेंगे तो देखेंगे उसी पार्ट में जितना Speed आपने उसको डाला है उसी Speed के साथ वो, उसी वैल्यू के साथ वो बढ़ेगा एक पार्टिकुलर एरिया में। अगर सपोज that यहाँ पे रख के इसको आप स्प्लिट करेंगे और इस पे आप थोड़ा सा Speed आप regular में यहाँ थोड़ा सा बढ़ाना चाहें तो जैसे पाँच सेकेंड में आपने थोड़ा सा, अ, वन पॉइंट फाइव एक्स इसको आपने बढ़ाया तो ये इसी मोमेंट में उसी वैल्यू के साथ ये इफेक्ट आएगा। शुरू से एक बार आप इसको देखिए और उसके बाद आपकी वीडियो एज it is हो जाएगी, स्लो हो जाएगी, जो एक्चुअल वीडियो होगी आपकी। और यहीं पे अगर आपने ये जो curve वाला है आपका, पहले इसको आप यहाँ पे इस मोमेंट में ले आइए, ठीक है। इस मोमेंट में लाने के बाद Speed पे क्लिक करेंगे। Curve में क्या है कि curve में जैसे मान लीजिए कि पाँच सेकंड आप चाहते हैं कि पाँच सेकंड पहले आपकी जो वीडियो है वो Slow Motion में चले, पाँच सेकंड के बाद आपकी वीडियो थोड़ा सा फास्ट हो जाए और उसके बाद आपकी वीडियो फिर स्लो हो, फिर फास्ट हो और फिर स्लो हो जाए, तो उस केस में हम curve का यूज करते हैं। उस केस में हम फिर regular का यूज नहीं करेंगे, क्योंकि regular में अगर आपने एक पाँच सेकंड का आपका टाइम फ्रेम है, कोई वीडियो लिया है आपने, तो उस पाँच सेकंड पे कांस्टेंट वैल्यू के साथ इफेक्ट आपको दिखेगा। लेकिन इसमें क्या है, इसमें जब आप देखेंगे पहले आपकी वीडियो स्लो चलेगी, उसके बाद अचानक आपकी जो ये ऊपर आपने curve दिया है, अब आप देखेंगे और तेज़ी से आपकी वीडियो ऊपर आएगी और फिर नीचे आएगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर आएगी। यहाँ प्रीसेट में भी इसकी वैल्यू सेट है, यहाँ पे अलग-अलग इफेक्ट्स दिया गया है, montage, zero time, bullet time, jump, ये सब दिया गया है। यहाँ से भी आप इसको यूज कर सकते हैं। बस इतना सिंपल सा इसका मतलब है।
दोनों इस वीडियो को एक बार फिर से आप रिकैप करके देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कन्फ्यूज़न हो गया हो कि इसमें जो ये ऑप्शन है कि रेगुलर को कैसे यूज करना है और curve को कैसे यूज करना है, किस टाइम फ्रेम पे कहाँ पे क्या यूज करना है। जो Slow Motion या फास्ट मोशन की वीडियो बनती हैं वो इसी VN Editor में स्पीड टाइम फ्रेम का यूज करके ही बनती हैं। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी दे दूं जिसका नाम है NRM Studio। अगर आप न्यूज़ Editing करना चाहते हैं, कुछ अलग करना चाहते हैं, तो इनबिल्ट ग्राफिक्स के साथ ये एप्लीकेशन अवेलेबल है प्ले स्टोर पे NRM Studio के नाम से। ठीक है, इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ पे जाके क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों वर्जन में अवेलेबल है, एंड्रॉयड और पीसी दोनों में इसको आप यूज कर सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा स्पीड के बगल में आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वॉल्यूम का। वॉल्यूम का जो ये ऑप्शन है, ये इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं कि एक वीडियो का वॉल्यूम है और एक आपका बीजीएम वॉल्यूम है। बीजीएम इन द सेंस की बैकग्राउंड म्यूजिक, जब आप बैकग्राउंड म्यूजिक का यूज करेंगे तो ये ऑप्शन भी यहाँ से हाईलाइट होगा। इस पे जब आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपकी वॉइस आने लगेगी। जब ये, अ, जो आप देख रहे हैं गुड़ा का जो निशान है, अगर इस पे ये कट रहेगा तो आप समझ लीजिए आपकी जो म्यूजिक है वो यहाँ से म्यूट है, इसको आप यहाँ से घटा बढ़ा नहीं सकते हैं। जब ये यहाँ से हटेगा, जब ये, अ, ये यहाँ से वाइट हो जाएगा, तब आप समझ लीजिए कि आपकी जो वीडियो है उसमें आपकी वॉइस आ रही है, अदरवाइज वॉइस आपकी म्यूट रहेगी। तो ये बहुत ही सिंपल था, अप्लाई टू ऑल कर देंगे तो दोनों में आपकी बैकग्राउंड म्यूजिक और, अ, वीडियो दोनों में जो आपकी म्यूजिक जैसा आप लेना चाहें, जितने टाइम फ्रेम में जितना म्यूजिक आप एडजस्टेबल करना चाहें उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। क्योंकि कई बार होता है कि बैकग्राउंड म्यूजिक भी आप लगाते हैं और जो वीडियो की वॉइस होती है दोनों ओवरलैप करती हैं, तो उसी हिसाब से आपको बैकग्राउंड म्यूजिक अपनी मैनेज करना, वो ऑप्शन आपको यहीं पे मिलेगा। यहीं से आप घटा दीजिए, डिक्रीज कर दीजिए, इंक्रीज कर दीजिए, उसी हिसाब से इसको आप मैनेज कर सकते हैं। ये था दोस्तों आज का tutorial हमारा, बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको समझाया है। आप हमें कमेंट कर सकते हैं कोई अगर आपको जानकारी लेना है, ठीक है। और Editing से संबंधित अगर आपको नॉलेज चाहिए यूट्यूब पे तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, NRM Studio के नाम से चैनल है। और आपको मैं ये भी जानकारी दे दूं कि इस पे बहुत ही जल्द हम और भी कुछ नया लाने वाले हैं, तो बने रहें हमारे चैनल पे। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो, ताकि जो नोटिफिकेशन है वो आप तक आसानी से पहुंचे, आप उसको वॉच आउट कर पाएँ यूट्यूब पे।
मिलते हैं नेक्स्ट Tutorial में वीएन की ही, जो भी ये पार्ट बचे हुए हैं इनका इनका मैं पार्ट वाइज लाता रहूँगा Tutorial. नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको बताऊंगा जो ये फेड इफेक्ट है, फेड इफेक्ट को कैसे यूज करेंगे, fade in fade out effect क्या होता है, उसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट Tutorial में, बने रहें हमारे चैनल के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।